अब हम Alcohols के कुछ और रिएक्शंस भी पढ़ लेते हैं, जिसमें सबसे पहला है ऑक्सीडेशन। ऑक्सीडेशन का मतलब है addition of oxygen is called oxidation. तो इस रिएक्शन में हम क्या करते हैं, हम एथेनॉल लेते हैं और एसिडिफाइड पोटेशियम, अ, डाइक्रोमेट लेंगे। अब एसिडिफाइड क्यों? क्योंकि इसके साथ रिएक्शन करने से हमें नेसेंट ऑक्सीजन मिलती है, ऑक्सीजन का एटम मिलता है और वो हमारे एथेनॉल के साथ रिएक्ट करेगा और जो प्रोडक्ट बनेगी वो हमारे पास एथेनॉल बनेगी। एथेनॉल का मतलब ये अल्डिहाइड है और इस केस में एसिटल्डिहाइड है। तो याद रखना है आपने ये बात, and exam point of view से बहुत इंपॉर्टेंट है कि जब भी आप प्राइमरी अल्कोहल की ऑक्सीडेशन करेंगे तो आपको एक अल्डिहाइड मिलेगा, ठीक है। अब अगर सेकेंडरी, अ, अ, अल्कोहल की ऑक्सीडेशन करेंगे तो आपको एक कीटोन मिलेगा, ठीक है। और हमारे केस में हमने टू प्रोपेनॉल ली, अगेन सेम रिएक्शन, जो प्रोडक्ट हमारे पास बनी वो कीटोन बना, यानी इस केस में एसीटोन या प्रोपेनॉन बना। अब यू माइट वांट कि सर अगर टर्शरी अल्कोहल के साथ करेंगे तो क्या बनेगा? आपने कहा प्राइमरी के साथ तो बन। अगर ये लेक्चर आप कंप्लीटली देखना चाहते हैं और इसके साथ साथ बेशुमार एम सी क्यूज़, उनके आंसर्स और explanations भी हासिल करना चाहते हैं एंड दैट ऑल फ्री, तो अभी गूगल प्ले स्टोर पे जाइए एंड लिखिए Hippo E-Learning Program, हमारी ऐप डाउनलोड कीजिए। ना सिर्फ इसे खुद यूज़ कीजिए बल्कि अपने दोस्त एंड क्लास फेलोज़ को भी रेकमेंड कीजिए।